अब protection की बात करें, तो memory protection, क्योंकि एक मैं फिर से बताऊं आपको, कि एक main memory में बहुत सारी चीज़ होती, तो operating system की जगा होती है, यहां लग लग process होंगे, तो process को आपको से बचाना, कि यहां ना फूच जाए, यहां की area ना use करना लगे, और process operating system की जगा ना use करने लगे, लग देते हैं, हर एक bit आपको बताएगा, एक page read only है, read write है, कैसा है, हर एक बार जो reference आप करेंगे, memory के लिए, वो इस page table के थूँ जाता है, ताकि frame number हमको पता चल सके, तो इसी जगा क्योंकि page number, page table में ही आपके protection bits हैं, वो यहां पर चेक की जाते हैं, तो valid और invalid bit, यह हम page table के साथ link कर देते हैं, valid का मतलब यह है, कि जो page वाकी में, जो process के logical address space में है, invalid का मतलब यह है, कि अभी process logical address space में नहीं है, अगर कोई legal address आता है, तो उसको आराम से आप valid invalid के साथ से trap कर जाते हैं, इससे protection होता है, तो valid invalid किस तरीके से होता है, इसको समझें, यह आपका page table है, page table में ने कहा कि यह जो page है, वो इस फ्रेम में होगा, यह page इस फ्रेम में होगा, लेकिन valid, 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 यह valid हैं, क्यों, देखिए, 0 से लेकर 5 तक आपको दिखाई देरें, 5 तक यहां तक बलकिए valid है, 6 पाँ 7 पाँ है नहीं है न, तो यह invalid होगा, अगर आप इसको access करने लगेंगे, तो यहां पर जैसे हम check करेंगे, invalid है, तो इसको मतलब यह चीज़ invalid है, यह आप यह exist ही नहीं करता है, इसके लिए कोई, अगर बाइचंग कोई ऐसी sequence हाती है, कि इसके frame मांगने लगे, यह frame के लिए expect करने तो एक थोड़ा सा wastage यहां पर हो सकता है, या पेज टेबल हर एक के लिए पेज टेबल बना रहे हैं, और हर एक page में एक address रहे हैं, तो एक PTLR है, यहांनि पेज टेबल length register, वो आपको size बता सकता है, पेज टेबल, PTLR